हेलो जी नमस्कार, welcome to EduFiber education. मैं अजय सर आज आपके लिए JSSC CGL 2023 के लिए स्पेशल कंप्यूटर क्लास 4, यानी आज आपका जो होने वाला है वो कंप्यूटर सेट 4 होने वाला है। ठीक है, इससे पहले आपने कंप्यूटर सेट 1 को देख लिया होगा, सेट 2 को देख लिया होगा, सेट 3 को देख लिया होगा, और आज जो मैं आपको जो सेशन लेने वाला हूं वो सेट 4 लेने वाला हूं। जो ये सेट 4 है ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और कुछ सिलेक्टेड VVI question को लेकर के आया हूं। ठीक है, तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं सेशन को। सेट 4 को आज बर्बाद करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं आज का क्या, सेट 4 टॉप 20 क्वेश्चन। ठीक है, चलिए देखिए आपके सामने जो ये टॉप 20 क्वेश्चन है, आप उसे बढ़िया से अगर कर लेते हो, मैं जो सेट करवा रहा हूं वो सेट अगर आप बढ़िया से कर लेते हो तो फिर आपको 20 जो आपका CGL में जो 20 क्वेश्चन आते हैं कंप्यूटर का वो सारा कंप्लीट हो जाएगा, एक भी क्वेश्चन इधर से उधर नहीं होगा। चलिए देखिए, डेस्कटॉप और पर्सनल कंप्यूटर को कहते हैं, डेस्कटॉप और पर्सनल कंप्यूटर को क्या कहते हैं भाई? सुपर कंप्यूटर कहते हैं, माइक्रो कंप्यूटर कहते हैं, या मेन फ्रेम कहते हैं, या फिर पेरिफेरल इक्विपमेंट कहते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? माइक्रो कंप्यूटर कहते हैं। क्या कहते हैं? माइक्रो कंप्यूटर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि निम्न में से कौन सा डिजिटल कार्यक्रम से संबंधित नहीं है, यानी इनमें से जो है एक डिजिटल कार्यक्रम नहीं है। ठीक है, कौन? ब्रॉडबैंड हाईवेज, या फिर ई गवर्नेंस, या ह्यूमन रिसोर्स को बेहतर बनाना, या सभी के लिए जानकारी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ह्यूमन रिसोर्स को बेहतर बनाना ये डिजिटल कार्यक्रम से संबंधित नहीं रखता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि रोम क्या है? रोम किस प्रकार की मेमोरी है? यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि जो रोम है वो किस प्रकार की मेमोरी है? आंतरिक मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी है, गैर परिवर्तनशील मेमोरी है, या फिर सभी। तो बेटा यहाँ जो रोम है वो क्या है? गैर परिवर्तनशील मेमोरी है। क्या है? गैर परिवर्तनशील मेमोरी है। ठीक है, याद रखो मैं जो आपको सेट करवा रहा हूं वो सेट करते चले जाओ, फिर आपको कंप्यूटर के लिए सोचना नहीं होगा, आप 20 में 20 100% लाएंगे। चलिए देखिए क्या है, अल्फा न्यूमेरिक की जो है आंकड़ा यानी डेटा के अंतर्गत आते हैं। किस डेटा के अंतर्गत आते हैं? अंक, अक्षर, चिन्ह, ये फिर ये सभी। तो अल्फा न्यूमेरिक जो आंकड़ा है, डेटा है, वह जो आता है अंक में भी, अक्षर में भी, चिन्ह में भी। तो क्या हो जाएगा जब ये तीनों का तीनों आ रहा है और चौथा ऑप्शन दिया है डी, तो डी is right, क्योंकि ये तीनों आते हैं तो तीनों जो है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन क्लाउड कंप्यूटिंग में सेवा के रूप में प्रदान नहीं किया जाता है? क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन क्लाउड कंप्यूटिंग में जो है सेवा के रूप में प्रदान नहीं किया जाता है, नहीं लिया जाता है? क्या इंफ्रास्ट्रक्चर, आर्किटेक्चर, सॉफ्टवेयर या फिर प्लेटफॉर्म? ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? आर्किटेक्चर। क्या? आर्किटेक्चर। याद रखो ये VVI question है आपके लिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि MICR क्या है। MICR निम्नलिखित के लिए लिखा जाता है। MICR का बोले तो किसके लिए लिखा जाता है? तो MICR का फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन या फिर मैग्नेटिक इंक कोड रिकॉग्निशन या फिर मैग्नेटिक इंक कैसेज रिकॉग्निशन या इनमें से कोई नहीं। तो बेटा जो राइट आंसर आपका होगा क्या? MICR का क्या होगा? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन या फिर मैग्नेटिक इंक कोड रिकॉग्निशन या मैग्नेटिक इंक कैसेज रिकॉग्निशन या इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। ठीक है, यानी ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि GIS, देखिए यहाँ पर है GIS किसका लघु रूप है? तो global institute for the soil या फिर जियोग्राफिकल इंटरनेशनल स्टडीज या फिर जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम या फिर ग्लोबल इंफॉर्मेशन स्टैटिक्स। क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर आपका जो राइट आंसर होगा वो जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम हो जाएगा। GIS का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है सी में साइज ऑफ क्या है। सी में जो साइज ऑफ है वो क्या है? ऑपरेटर यानी संचालक है, वेरिएबल है या फिर फंक्शन है या इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर होगा कि सी में क्या है? साइज ऑफ क्या है? एक ऑपरेटर है। क्या है? एक संचालक है। क्या? एक ऑपरेटर है सी में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई जो है कि परास होती है। किसकी परास होती है भाई? 16 बिट तक, 32 बिट तक, 64 बिट तक या फिर 128 बिट तक। तो आपका जो सुपर कंप्यूटर के लिए एक शब्द लंबाई की जो परास होती है वो 64 बिट का होता है। कितने? 64 का होता है। कितने? 64, याद रखो ये। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि MS word में Ctrl+W का उपयोग किसमें किया जाता है। लीजिए सबसे इजी प्रश्न आपके लिए है कि Ctrl+W जो है वो हम लोग क्यों प्रेस करते हैं, किसके लिए प्रेस करते हैं? तो क्या है? प्रिंट डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए या फिर वर्तमान विंडो को जो अपडेट करने के लिए या वर्तमान विंडो को बंद करने के लिए या वर्तमान विंडो को खोलने के लिए। तो हम लोग Ctrl+W जो यूज करते हैं, प्रेस करते हैं, वो वर्तमान विंडो को बंद करने के लिए करते हैं। किसके लिए? वर्तमान विंडो को जो है वो बंद करने के लिए Ctrl+W को प्रेस करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन कनेक्टिंग डिवाइस है? कौन भाई कनेक्टिंग डिवाइस है? हब, ब्रिज, राउटर या फिर ये सभी। तो बेटा जो राइट आंसर होगा ये सभी है, क्योंकि राउटर भी है, ब्रिज भी है और हब भी है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके लिए है कि वेब पेज पर वापस आने वाले यूजर्स की पहचान के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? यानी क्या बता रहा है कि वेब पेज पर वापस आने के लिए जो यूजर्स की पहचान होती है किसका प्रयोग किया जाता है उसके लिए? कुकीज का प्रयोग किया जाता है, यूजर नेम का या पासवर्ड का या कैश का। तो उसमें क्या किसका प्रयोग किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है? तो वो हो गया आपका कुकीज, ठीक है। क्या? कुकीज, याद रखो कुकीज बहुत ही ईजी है। चलो अगला प्रश्न आपके सामने है कि निम्न में से ASCII है ना, ASCII यानी अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर क्या इंफॉर्मेशन इंटरचेंज संबंधित है, किससे संबंधित है? तो वो क्या है? बैंडविड्थ से है या डिजिटल सिग्नल से है या मॉड्यूलेशन से है या फिर डिमॉड्यूलेशन से है। तो आपका जो राइट हो जाएगा ASCI जो है वो किससे संबंधित है? तो बेटा वो डिजिटल सिग्नल से संबंधित है। किससे संबंधित है? डिजिटल सिग्नल से संबंधित है। ASCII जो है यानी American standard code for information interchange जो है वो किससे संबंध है? तो वो आपका संबंध है डिजिटल सिग्नल से, ठीक है। ये आपके लिए जो है काफी VVI question है, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि ब्लॉग शब्द, ये जो ब्लॉग शब्द है दो शब्दों का संयोजन है, यानी ब्लॉग शब्द जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, वो कौन है? क्या हो जाएगा? Web log, web login, web blog या फिर वेडलॉग। तो आपका जो ब्लॉग है वो दो शब्दों के संयोजन से बना है। ये जो ब्लॉग है, ब्लॉग जो है ये दो शब्दों से मिलके बना है। क्या दो शब्द है? वेब, वेब जोड़ लॉग, क्या हो जाएगा? Web log. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरा? राइट आंसर हो जाएगा ए, वेब जोड़ लॉग बराबर वेब लॉग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि एक डेटा डिक्शनरी को जाना जाता है, किससे जाना जाता है? ये जो डेटा डिक्शनरी होता है उसे और किस नाम से जाना जाता है? तो डेटाबेस के नाम से जाना जाता है, या डेटा वेयर हाउस के रूप में जाना जाता है, या कैटलॉग के रूप में जाना जाता है, या फिर मेटा रिपोजिटरी के रूप में जाना जाता है। तो आपका एक डेटा जो डिक्शनरी माना जाता है वो आपका हो जाएगा मेटा डेटा रिपोजिटरी, ठीक है। क्या? मेटा डेटा रिपोजिटरी होगा, ठीक है। चलिए देखिए इससे रिलेटेड जो आपका जो प्रश्न है वो हर बार घुमा फिरा के पूछा जाता है, तो ये भी जो है आपके लिए काफ़ी VVI प्रश्न है, नोट कर लो। ये भी आपको जो है इस बार का एग्जाम में 100% देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो मेटा डेटा रिपोजिटरी है इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जो भी इससे मेटा डेटा से रिपोजिटरी वाले जो भी क्वेश्चन होंगे उसे बढ़िया से देख लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि जब एक से अधिक व्यक्ति एक से अधिक कंप्यूटर पर एक ही समय में कार्य करते हैं तो किसकी आवश्यकता होती है। यानी आप देखते हो साइबर में बहुत सारा लोग एक ही में कंप्यूटर में काम करते हैं, यानी जब एक से अधिक व्यक्ति एक से अधिक कंप्यूटर पर एक ही समय में कार्य करते हैं तो किसकी आवश्यकता होती है? लाइट पेन की आवश्यकता होती है, माउस की होती है, या फिर क्या डिजिटाइजर की होती है, या टर्मिनल की होती है। तो बेटा राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, टर्मिनल की आवश्यकता होती है। किसकी आवश्यकता होती है? तो टर्मिनल की आवश्यकता होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि ALU, ठीक है, परिचालन संपन्न करता है किसका? एल्गोरिथम आधार पर, ASCII पर, या फिर एल्गोरिथम आधार, या फिर अर्थमेटिक आधारित पर। क्या? तो राइट आंसर हो जाएगा अरिथमेटिक आधारित पर काम करता है, परिचालन संपन्न करता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि OMR का तात्पर्य क्या है। ये जो आपका OMR है इसका क्या तात्पर्य है? क्या ऑप्टिकल मार्क रीडर, या फिर ऑक्टन मशीन रीडर, या ऑप्टिकल मशीन रीडर, या फिर ऑक्टल मार्क रीडर? बेटा आपका जो OMR है वो क्या क्या इसका तात्पर्य होता है? यानी optical mark reader. Right answer क्या हो जाएगा? OMR का जो आपका राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा ऑप्टिकल मार्क रीडर। यानी जो आपका OMR sheet होता है, आप देखते हो ना, वो कंप्यूटर पे चेक होता है। किस पे चेक होता है? कंप्यूटर पर चेक होता है आपका OMR sheet. तो OMR का फुल फॉर्म क्या हो गया? Optical mark reader. क्या? Optical mark reader. याद रखो ये भी आपके लिए बहुत ही VVI प्रश्न है, क्योंकि आपका भी जो प्रश्न पत्र चेक होगा, ठीक है, वो OMR sheet में ही होता है और OMR sheet check होगा। यानी OMR का तात्पर्य क्या हो गया? ऑप्टिकल मार्क रीडर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि OCR, देखो OCR का पूर्ण रूप क्या है। हमने क्या देखा पहले? पहले देखा OMR, फिर क्या है आपका पूछ रहा है OCR। बेटा OCR का क्या हो जाएगा? तो OCR का क्या होगा? ऑप्टिकल कोडिंग रिकॉग्नाइजर हो जाएगा, या ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन हो जाएगा, या ओरिजिनल कोड रीडर हो जाएगा, या ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर हो जाएगा। तो आपका जो राइट आंसर क्या होगा, क्या हो जाएगा? ऑप्टिकल कोडिंग रिकॉग्नाइजर होगा कि ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन होगा, या फिर ओरिजिनल कोड रीडर होगा, या ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर होगा। तो आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो हो जाएगा आपका ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ठीक है, याद रखो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि कंप्यूटर के माउस का जो आविष्कार है किसने किया? ये जो आपका कंप्यूटर का जो माउस है इसका आविष्कार किसने किया होगा? ठीक है, तो किसने किया? जॉन बेकस ने, चार्ल्स बेबेज ने, डगलस एंजलबर्ड ने या फिर साइमन कोल्टन ने? बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो बेटा जो राइट आंसर होगा, जो आपका कंप्यूटर का माउस है उसका आविष्कार किसने किया, तो वो हो जाएगा आपका डगलस एंजलबर्ट। ठीक है, आज आपका टॉप 20 क्वेश्चन ये पे समाप्त होता है, लेकिन इससे पहले आप हमें बताओ कि बिना तार का माउस का आविष्कार किसने किया? ये कमेंट पे दिखना चाहिए और आप लोग कमेंट करो कि बिना तार का माउस का आविष्कार किसने किया था। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन जो है यहीं पे समाप्त करते हैं। ये टॉप 20 क्वेश्चन लेकर के मैं आ गया आपके सामने, और आप क्या करो, वीडियो को सबसे पहले लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों को शेयर करो ताकि उनका भी वर्दी पाने का सपना पूरा हो सके, JSSC CGL में वो टॉप कर सके, और दोस्तों को शेयर कर डालो, उसका भविष्य कल्याण कर डालो, और सब्सक्राइब तो आप बिना बोले कर ही देते हो। तो चलिए आज का सेशन यहाँ पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।